नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल airforce exam paper में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग airforce Y group के लिए मैथ के मॉक टेस्ट को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये मैथ का मॉक टेस्ट नंबर दस है, अगर आपने इससे पहले के मॉक टेस्ट नहीं देखे हैं तो उन्हें भी देखिएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको वही क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे नए चैनल Tricky No.1 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों वहाँ पर आपको मैथ बहुत ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से वहाँ पर पढ़ाई जा रही है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक, उस लंबी से लंबी छड़ की लंबाई जो एक सोलह मीटर लंबे, बारह मीटर चौड़े तथा दस बटा दस सही दो बटा तीन मीटर ऊंचे कमरे में रखी जा सकती है। आप सभी को पता है दोस्तों कमरा किस टाइप से होता है, घनाकार होता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आप आपको दिखा रहा हूँ इस प्रकार से, ठीक है। मान लीजिए कमरा इस टाइप का आपका है, ठीक है, कमरा इस टाइप का है। आपसे पूछा गया है कि लंबी से लंबी छड़ की लंबाई, मतलब आप इसमें किस टाइप से कोई चीज़ रखें जिससे कि लंबी से लंबी चीज़ आ जाए। तो अगर आप इस प्रकार से रखें, इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से अगर आप रखेंगे तो लंबी से लंबी वस्तु आ जाएगी यहाँ पर। तो दोस्तों यहीं पर आपसे यही पूछा गया है, ये निकालने के लिए आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा। फार्मूला दोस्तों कौन सा लगेगा आपको पहले ये समझना है। आपका फार्मूला दोस्तों यहाँ पर होगा अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर, चौड़ाई का स्क्वायर, ऊंचाई का स्क्वायर, ठीक है, ये होगा। तो लिखेंगे बराबर, आपकी लंबाई कितनी दोस्तों यहाँ पर है सोलह, तो लिखेंगे सोलह का स्क्वायर प्लस चौड़ाई कितनी बारह का स्क्वायर प्लस ऊंचाई कितनी, ऊंचाई इतनी इतनी है दस, तो यहाँ तीस और दो कितना बत्तीस बटा तीन। तो आपका दोस्तों यहाँ क्या होगा, यहाँ होगा आपका बत्तीस बटा तीन का स्क्वायर। ये बात तो आपके समझ आ रहा हो क्या होगा आपका यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों आपका बत्तीस बटा तीन का स्क्वायर। यहाँ पर आप हल, हल करेंगे, ठीक है, कितना आएगा आपका दो सौ छप्पन आएगा यहाँ पर, एक सौ चौवालीस आपका आएगा यहाँ पर। बत्तीस का स्क्वायर होता है दोस्तों एक हज़ार चौबीस। अपान दोस्तों कितना होगा यहाँ पर देखिएगा, एक हज़ार चौबीस यहाँ पर कर दिया, अपान में कर देंगे नौ, ठीक है, आपका इतना आएगा। इसके आगे दोस्तों आपको सॉल्व करना है, इसे कैसे करेंगे सॉल्व आपको ये देखना है पहले, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, लिखना है अंडर रूट। आपको दोस्तों इसे ऐड करना है, आपका आएगा दोस्तों यहाँ पर चार सौ आएगा निकल गए। यहाँ पर आप इसे क्या लिखेंगे, लिखेंगे एक हज़ार चौबीस बटा कितना लिखेंगे नौ। टोटल करिए कितना आपका होगा, ये दोस्तों आपका हो जाएगा देखिए नौ चौक छत्तीस, आपका होगा छत्तीस सौ। छत्तीस सौ में दोस्तों आपको ऐड करना है तो आपका क्या होगा, आपका होगा छियालीस सौ चौबीस, अपान में कर देना है नौ। अब दोस्तों सभी को क्या करना है, आपको निकालना है इसका वर्गमूल। अब आप लोग अपनी कॉपी निकालिएगा और छियालीस चौबीस का निकालिएगा वर्गमूल। अगर आपने वर्गमूल बिल्कुल सही निकाल लिया तो कोई समस्या आपको नहीं होगी, आसानी से आप सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मैंने सवाल तो सॉल्व कर ही दिया है, ठीक है, थोड़ा रहेगा आप इसे हल करिए अपने आप। तो आपका दोस्तों यहाँ पर आएगा अड़सठ, अपान दोस्तों नौ का करेंगे आएगा तीन, तो आएगा आपका अड़सठ बटा तीन।
इसको करना है सॉल्व, तीन दूना छः, तीन दूना छः, दो बटा तीन, तो आपका दोस्तों आएगा यही, तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा बाईस सही दो बटा तीन। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर आ चुका है। पांच पुरुष किसी काम को छः दिन में पूरा कर सकते हैं, दस महिलाएं पाँच दिन में पूरा कर सकती हैं, पांच महिलाएं तीन पुरुष मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। आपसे दोस्तों यहाँ पर पूछा गया कितने दिन लगेगा उन्हें पूरा करने में, कोई समस्या नहीं है। पुरुष को लिखेंगे हम लोग मेल मतलब एम, और महिला को लिखेंगे फीमेल मतलब, ठीक है, एफ लिखिएगा चाहे डब्ल्यू करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे पाँच मेल, तो मतलब क्या हुआ एम, ठीक है, फाइव एम। किसी काम को छः दिन में करते हैं और उसी काम मतलब क्या लिखा है दस महिलाएं मतलब दस फीमेल उसे करती हैं पाँच दिनों में, इस प्रकार से करती हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों इसे सॉल्व करना है। पहले पाँच से आपका पाँच कैंसिल होगा, तिपच पन तिपच नहीं, दो से काटेंगे, दो पंचे दस, दो तीन छः, आपका आएगा दोस्तों तीन एम बराबर कितना आएगा पाँच एफ। यहाँ से निकालेंगे एम अपान एफ कितना आएगा आपका, आपका आएगा पाँच बटा तीन। ठीक है, यहाँ से हमने निकाला है रेशियो यहाँ पर। अब दोस्तों में देखना है टोटल काम है कितना, टोटल काम हमारा दोस्तों होगा ये वाला, ठीक है, ये होगा टोटल काम। टोटल काम कितना होगा देखिए पाँच एम छः मतलब होगा पाँच गुणा एम का मान कितना, एम का मान है पाँच गुणा छः कितना है छः। अपान में करना क्या पड़ेगा, अपान में लिखा है देखिए पाँच महिलाएं तीन पुरुष, तो पाँच महिलाएं मतलब पाँच फीमेल प्लस तीन पुरुष का मतलब तीन मेल, ये आपको चेक करना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे देखिए पाँच फीमेल, तो पाँच, अब फीमेल की जगह है तीन, तो पाँच तिया पंद्रह ये हो जाएगा, और तीन पच्चे पंद्रह तो आपका ये पंद्रह होगा, तो आपका आपका हो गया है तीस। ठीक है, आपका कितना हुआ तीस हो गया यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे पाँच छक्का तीस, तो आपका बचा है सिर्फ पाँच, तो आपका यही करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा पाँच। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर आ चुका है आपका तीन नंबर। एक रेलगाड़ी पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा गति से चल रही है, चार बटे पाँच किलोमीटर की दूरी वह सेकेंड में तय करेगी। आपसे पूछा गया है कितने सेकेंड में तय करेगी। अब दोस्तों आप सभी को पता होता है कि समय निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सूत्र लगाना पड़ेगा। ठीक है, हमारा सूत्र क्या लगेगा वही समझिएगा। टाइम बराबर क्या होगा, दूरी बटे चाल, तो दूरी बटा चाल करना पड़ेगा। दूरी हमारी कितनी है, दूरी हमारी ये वाली है चार बटे पाँच, ये दूरी है। अपान में क्या करना पड़ेगा, चाल, चाल है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, लिखेंगे पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपकी चाल है। अब दोस्तों आप इसके बटे में एक कर लीजिए तो आपको आसानी रहेगी। तो आपका आएगा देखिए क्या आएगा, आपका आएगा चार बटा पाँच गुणा एक बटा पैंतालीस, और क्या आएगा ये आपका आएगा घंटा। ठीक है, क्या आएगा घंटा आएगा, लेकिन आपको चाहिए सेकंड में। सेकंड करने के लिए आपको साठ से गुणा कर देना है इसमें, तो आप साठ से गुणा कर देंगे इसमें, अब आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए पंद्रह चक्कू साठ, पंद्रह तिया पैंतालीस, आपका दोस्तों इतना हो गया है। अब दोस्तों आपको आगे भी देखना है। ठीक है, अब आपको आगे भी देखना है। अब दोस्तों जब आप आगे देखेंगे, ठीक है, तो आगे आपका क्या होगा ये भी देखिएगा। यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों आपका है क्या, पहले इसे पढ़िएगा, ठीक है। आपका है एक रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, चार बटे पाँच किलोमीटर की दूरी तय करने में कितने सेकंड लगे। तो यहाँ पर आपने क्या किया है, यहाँ पर दोस्तों मैंने साठ से गुणा किया है तो आपका चेंज हुआ है मिनट में। अब दोस्तों इसे फिर से साठ से गुणा करेंगे तो आपका हुआ सेकंड में चेंज, ठीक है। ठीक है, तिपच पंद्रह, पंद्रह चक्कों का साठ, तो आपका निकल के आएगा चौंसठ। यही आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि आपसे पूछा गया सेकंड, सेकंड के लिए हमें साठ गुणा साठ करना पड़ेगा, तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वाला। इसके बाद दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ चुका है क्वेश्चन नंबर चार। सवाल बहुत बड़ा दिख रहा है लेकिन लगेगा बहुत थोड़े बीच में। यहाँ पर है एक बेलन की त्रिज्या चालीस सेमी है, उस पर एक रस्सी साठ बार लपेटा जाता है। यदि एक अन्य बेलन के त्रिज्या तीस सेमी हो तो उस पर रस्सी कितनी बार लपेटा जा सकता है, रस्सी आपकी वही रहेगी। देखिए चालीस सेंटीमीटर त्रिज्या थी तो उसे साठ बार लपेटा गया। अब कह रहा है कि त्रिज्या तीस सेमी हो जाए तो लपेटने की संख्या कितनी होगी, आपसे ये पूछा गया है। तो तीस दूना साठ, तो आपका होगा अस्सी, अस्सी बार। तो ऑप्शन आपका ए वाला करेक्ट आंसर होगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा अस्सी। इसके बाद दोस्तों देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका लिए आ चुका है यहाँ पर है, यहाँ पर समझिएगा, ठीक है दोस्तों। सवाल कह रहा है एक आयताकार खेत की लंबाई उसकी चौड़ाई से यहाँ पर हो गया आपका चार एक चार तीन सात, तो यहाँ पर दोस्तों आपका हो गया है मतलब सात बटे चार गुनी अधिक है, ठीक है, इतनी अधिक है। अब आपको यहाँ पर निकालना क्या है, खेत का परिमाप पाँच सौ पचास मीटर हो तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम मान लेंगे, ठीक है, क्या मानेंगे देखिए आप, पहली बात तो दोस्तों हमें इसे चेंज करना है, ये चेंज करना है चार एक चार तीन आपका हुआ सात बटे चार। इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि अगर लंबाई उसकी सात है तो चौड़ाई कितनी है चार, ये बात यहाँ से सोचिएगा पहले, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्स लगाएंगे, ठीक है। अगर उसकी लंबाई सात एक्स है, चौड़ाई कितनी है चार एक्स, ये बात यहाँ पर क्या रखिए। परिमाप आपको दिया है पाँच सौ पचास, परिमाप का सूत्र होता है दोस्तों टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई कितना है आपका, ये होता है परिमाप, ये है पाँच सौ पचास, ये बात आप समझिए यहाँ से। तो यहाँ पर आप हल करेंगे, लिखेंगे टू इंटू लिखेंगे सात एक्स प्लस का लिखेंगे चार एक्स बराबर आपका है पाँच सौ पचास। तो आपका आएगा दोस्तों दो गुणा ग्यारह एक्स कितना आएगा आपका पाँच सौ पचास। आगे दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, तो आगे आपका यहाँ पर क्या आएगा वो समझिए। यहाँ पर दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर ग्यारह एक ग्यारह, ग्यारह अपना पचपन, पचास हो गया, दो से काटेंगे आपका आएगा पच्चीस, तो आपका यहाँ पर एक्स कितना आया है पच्चीस, ये भी आपके समझ आ रहा होगा एक्स कितना आ गया आपका, आपका दोस्तों एक्स कितना आ गया है पच्चीस, ठीक है। अब आप समझिए आपसे पूछा क्या गया था, आपसे कहा है उसका क्षेत्रफल कितना होगा, उसका क्षेत्रफल कितना होगा। दोस्तों यहाँ से देखिएगा, आपने यहाँ पे ये तो समझ लिया है इसकी लंबाई कितनी है सात एक्स, चौड़ाई कितनी है चार एक्स, तो यहाँ से दोस्तों हम इसे हटा रहे हैं, ठीक है, इसे हटा देंगे हम यहाँ पर, ठीक है। हम क्या लिखेंगे यहाँ पर दोस्तों, निकाल देंगे इसका क्षेत्रफल।
तो बने रहिएगा दोस्तों वीडियो में लास्ट तक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिएगा, वहाँ पर दोस्तों आपको इसका लिंक आपको मिलेगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, आपसे कहा है क्षेत्रफल मतलब एरिया निकालना क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। लंबाई गुणा चौड़ाई मतलब क्या करना पड़ेगा, लंबाई है सात एक्स लिखेंगे, सात गुणा एक्स का मान कितना है, एक्स का मान है पच्चीस, गुणा चौड़ाई कितनी है, चौड़ाई उसकी है चार एक्स लिखे चार गुणा पच्चीस, इतना हो जाएगा। देखिए पच्चीस सत्ते कितना होता है, एक सौ पचहत्तर, पच्चीस चक्कू कितना होता है सौ, तो दो जीरो, तो बिल्कुल सिंपल आपका निकल के आ चुका है, सी वाला करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा एक लाख पचहत्तर मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ, ठीक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ। इसके बाद दोस्तों आपके लिए आ चुका है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ पर है तीन कामा पाँच कामा छः कामा सात में से प्रत्येक संख्या में से कौन सी संख्या घटाई जाए कि प्राप्त चारों संख्याएं समानुपाती हो जाएं। समानुपाती दोस्तों आपको यहाँ पर निकालना है। समानुपाती निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आपको यहाँ पर ये चेक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको किस प्रकार से लिखना पड़ेगा, ठीक है, पहले ये समझिएगा। यहाँ पर आपको मान लेना है संख्या घटाई जाए एक्स, ठीक है, क्या मानना है आपको, आपको मानना है संख्या कौन सी घटाई जाएगी, एक्स। अब आपको घटाना किस प्रकार से ये समझिए। यहाँ पर आपको दोस्तों लिखना है तीन माइनस एक्स अनुपात पाँच माइनस एक्स समानुपात, आपको लिखना है छः माइनस एक्स अनुपात और लिखना है सात माइनस एक्स, ठीक है, इतना आप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों करनी क्या है आपको, आपको इसकी गुणा करनी है इसमें और इसकी गुणा करनी है इसमें, दोनों करने हैं बराबर। तो कैसे करेंगे दोस्तों ये समझिए आप लोग। यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों लिख लेंगे हम लोग तीन माइनस एक्स इंटू लिख लेंगे यहाँ पर सात माइनस का एक्स बराबर कर लेंगे यहाँ पर पाँच माइनस एक्स इंटू छः माइनस एक्स। देखिए तीन सत्ते आपका कितना होगा, आपका यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। या दोस्तों इस टाइप से लगा लें आप, तब भी मैं आपको जल्दी लिखवा दूंगा। यहाँ पर कितना होगा आपका होगा आपका दोस्तों यहाँ पर जाएगा इक्कीस, लेकिन दोस्तों आप थोड़ा सोच मतलब सोच में पढ़ेंगे कैसे लगेगा, ठीक है। तो मैंने पहले गुणा करूँगा, ठीक है। तीन सत्ते आपका होगा इक्कीस माइनस तीन एक्स हो जाएगा माइनस सात एक्स हो जाएगा आपका प्लस का हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर पाँच का होगा तीस माइनस पाँच एक्स माइनस का छः एक्स और प्लस का एक्स स्क्वायर। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर हल करना इसे है। देखिए एक्स स्क्वायर से आपका एक्स का कैंसिल होगा, ठीक है। तो आपका बचा दोस्तों इक्कीस माइनस आपका कितना हुआ, माइनस का हुआ दस एक्स बराबर तीस माइनस का बचा ग्यारह एक्स। अब इसके बाद दोस्तों आपको देखना है तो इसको ले जाएंगे उधर, तो आपका क्या होगा, आपका होगा ग्यारह एक्स माइनस का दस एक्स, तो आपका बचेगा सिर्फ एक्स बराबर आपका आएगा नौ। यही आपको दोस्तों निकालना था, आपका यही आ गया है, तो ऑप्शन आपका सी वाला करेक्ट आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी वाला यहाँ पर राइट आंसर इसके लिए हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आ चुका है सात नंबर, ठीक है। सात नंबर को पढ़ेंगे हम लोग।
यहाँ पर दोस्तों सवाल को पढ़ेंगे हम लोग। दो नल ए एवं बी एक टंकी को क्रमशः अठारह मिनट और चौबीस मिनट भर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम लिख लेंगे कि एक नल है ए, एक नल आपका है बी। ए भरता है अठारह मिनट में, ठीक है, बी भरता है चौबीस मिनट में। इतना तो आप समझ सकते हैं। इसके बाद लिखा दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है। अब इनको खोलेंगे तो दोस्तों क्या करेंगे, इसका निकाल लासा। लासा आएगा दोस्तों बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर। तो इस प्रकार से इनकी इफिशियंसी निकल के आ गई। ये क्या निकल गया है, ये इनके आए ही इफिशियंसी निकल गई, ठीक है, इफिशियंसी निकल के आ गई। अब कह रहा है कुछ देर बाद नल ए को बंद कर दिया जाता है। कुछ देर बाद नल ए को बंद कर दिया जाता है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे। यदि पूरी टंकी सोलह मिनट में भर गई हो, देखिए नल ए वाला नल वाला जो है ए नल वो तो कुछ समय बंद हो जाता है, लेकिन बी वाला जो है वो चालू रहता है कब तक, जब तक टंकी भरने आती तब तक। तो टंकी भरती है सोलह मिनट में, इसका मतलब दोस्तों ये बी वाला नल है सोलह मिनट तक चलता रहता है। तो सोलह तिया कितना हुआ अड़तालीस, इसका मतलब अड़तालीस पानी ये भरता है। बात समझे आप लोग, अड़तालीस मिनट तक ये चलता है, पानी भरता है, तो कितना भरेगा यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर यहाँ पर देखें बारह से आठ गया चार, यहाँ आपका बचेगा चौबीस। अब बचा कितना, अब यहाँ बचा है चौबीस। नल का मतलब टंकी का चौबीस भाग बचा हुआ है, कौन भरता है, ये भरता है ए, मतलब चार। तो कब भरा इसने, इसने भरा छः मिनट। बात समझे आप लोग, इसने सिर्फ छः मिनट के बाद इसे बंद कर दिया गया। पूछा गया नल को कितने मिनट बाद बंद किया गया, तो नल को बंद किया गया था छः मिनट बाद। ऑप्शन नंबर इसके लिए बी वाला करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा। आगे दोस्तों देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ, सौ मीटर लंबे एक रेलगाड़ी पटरी के किनारे खड़े किसी विद्युत खंभे को बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती हुई कितने समय में पार कर जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आपसे पूछा गया चाल समय दूरी का आपका लिए सवाल है। सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है और किसी खंभे को पार करती है, तो यहाँ पर सबसे पहले इसकी स्पीड जो है, इसकी स्पीड है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। इसे चेंज करेंगे करेंगे पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे तो आपका आएगा चार बार जाएगा तो आपका आएगा निकल के बीस मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, ये आपके आगे स्पीड। अब आपको देखना है, आपको निकालना है टाइम होता है दूरी बटे चाल, दूरी है सौ मीटर की, चाल है बीस मीटर पर सेकेंड, तो आप काटेंगे आपका आएगा पाँच सेकेंड। ऑप्शन नंबर दोस्तों इसके लिए ए वाला आंसर करेक्ट आंसर होगा पाँच सेकेंड, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो को लास्ट में दोस्तों बताइएगा कि आज आपने कितना स्कोर किया है, और दोस्तों बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी घन का पृष्ठ क्षेत्रफल चौवन वर्ग मीटर है, इसकी भुजा कितनी होगी। आपको निकालना क्या है, इसकी भुजा निकालनी है। सूत्र क्या होता है, होता है एरिया मतलब पृष्ठ क्षेत्रफल होता है घन का क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर। तो लिखेंगे चौवन बराबर लिखेंगे सिक्स ए स्क्वायर, छः से काटेंगे छः ने होता है चौवन, तो आपका ए स्क्वायर निकल के आया है नौ, ए निकालेंगे तो आपका आएगा कितना, तीन। यही आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला तीन मीटर। उसकी भुजा कितनी होगी, तीन मीटर। अब इसके बाद दोस्तों आपके लिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर आ चुका है। इस सवाल को दोस्तों पढ़िएगा पहले, ठीक है, सवाल को पढ़िएगा उसके बाद में इसका राइट आंसर आएगा। एक परीक्षा में चालीस परसेंट छात्र अनुत्तीर्ण हुए, यदि अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या दो सौ चालीस है, परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की कुल संख्या याद कीजिए। यहाँ पर आपको दे रखा है कि चालीस परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है दो सौ चालीस, आपको बतानी है कुल संख्या मतलब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आपकी क्या होगी। इसका उत्तर आपको हमें कमेंट बॉक्स बताना है कि इसका राइट आंसर आपका क्या होगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये सवाल बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से समझ में आए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।